हरे कृष्णा सभी को दन्वल प्रणाम हम आज आपको दर्शन कराएंगे प्रिंदावन के वारेबन 24 उपवन में से एक वन का जो मतुरा से 70 किलोमीटर की दूरी पर इस्तित है जो माट तहसील में आता है यमना पली पार ये इस्तिली भगवान की निकुंच लीला इस्तिली है गरक सहता के अनसार जगत पिता ब्रह्मा जी ने भगवान शिरी कृष्ण और राधा रानी का विभा कराया और कन्यादान नारत मुनी ने स्वैम किया अब हम भांडिर्वन पहुच गए हैं और पुजारी बाबा से यहां की लीला के बारे में श्रवन करेंगे सखावड़े कर्मियां कि बच्रा मार्दू तो अत्या रह रह रहा है बावान बुरे तो में क्या करूं कि तुझा सभी त्यूत पर इश्णान सकता सामने सुवाए गावान ने बंशी से प्रगट किया उसे बिराजमान हुए तभी तीधन अबना रूप दर्गे भवान को इश्णान कराया तो इसको में भी सभी त्यूत बच्छा होती है इस प्रिवापानी सबिल हो जाता है यहां और तो बच्चे ने होते हो ज़रों खंजे सुजाते हो अब तो बच्चा ने होती हो जो इसनान करें मंतर मनुप रहो हो ले तो संदकान की प्राफिश्ण भी तो इसे बादा कि नहीं आता है आता भी है तो इसे कोई भावता चार बता की नहीं जो बादा कि ने जिए हुए जब वहावान किस्ट प्रगट हो गई तो नंदबाब हो भावान डिश्गा नाम चेले के अपर तुर्भ घंदभे वा करने के परोद गर्गा चार करें तो संदकान के 17 कुल सत्तरय नाम यह दूर पर रखें कि तो से पहला नाम का मतम ज़ा रदा बगोंद। इस तरीरी ड़प राखें करें। प्रिशवान की बेटी यहां को नाम राधा है यहां को बुर्दे एक बातों ब्रिशवाने मेरे लाधा की तगाई तपर दिये वियाओ करेंगो अभी तो मेरे लाधा सूने दना को बहुत है जो 17-18 वर्ष को जाओ जोगी तो ब्रिवा करेंगो कई एसन होए गो अपनी बाधा से मुकर जाए तो घरगाचार बोले यहां तेरी बीटाग ब्यवा राधा की संग्यम होगो और बाहांट्री ब्रिश्वान होगो ब्रिश्वान होगो यह तो देवत्र की गीचि मोड़ो न नंदबाबा गायचारा रहेती तब दुपर को मौशब खराबूगा बर्चा होए भी लगी नंदबाबा घवड़ा के लाधा को लगके कहां जाओंगो इसी तरह से बर्चा होती रही तो सामकू लाला लेकिया कहां रुखोंगो इकर की नंदबाबा बोले आप के शोड़ के लाला कुष्णपुरो जतोदा में या को अत्मतावियों राजे ने वहां को भूजी मिलिया को भूजी मिलेकर के यहां यहां आते हैं मंदब प्रकटवायों यहां में अजार खंबा लगे हुए रत्रमणिति शुशुविते बीच में सिंगासर मने वहाए सिंगासर पे करते हैं ने वहां अपनी बंची को अपने पासम रख लिया उसने बंची को रादेंजी ने तो रादिया सभी देंतावे मंदब कूचारत रुटे गेल लेओ मंदब की सुवप और बढ़े हमारा हिंदू जीतिवे आधिकास्य प्रदाए जो लड़का-लड़की मंदब की जो बादें चुर्ति वार दो दक्रीं कि जोतो होती है। जो र्टेर सभ कोई ने दो कि एसी रहा दें संक्तरए बंची को दूलनाने निजसी को उन। ने कंद तुद्या कर दी वंध्या वारति किंण है झाहक। बावातности की कि माजक वरा वानकों chosen जिन्दूर गोER रावा सिंदूर जिक र५ोगे देप्ता किरू युद नहीं बढ़ा हुआ है प्रावानकों चलत भी बावन फ्रीगरोरी सिगोंब्सhost के तो अब हैं तो आपके इस द्रेकों नेशें पाँगी अभी तो आपने मेरे समय व्यवार अचाया था मैं एक तरणा बच्ता हो तुम्हें बाले बच्ता में हो हमारा तुम्हारा निर्वा कैसे होगा तभी आकास मानी गुई आकास मानी दौरब हमार मेरे रादे यह बहांतिर ब हमारी तुम्हारी कुण्ज़ के लिए यह होई है अब भी तुम्हारा चाया रूप वर्शाने में महलो मरेगा और दिप रूप से हमेजा यहीं देवाश करोगी नियाव से मिले के लिए यहीं आप पर जोई इतने समीरादी बहुत पूछ होई है अब हमार के श्रुब इस देवादे ने राधे कि नीचे बैठे हुए थी तो भवान राधे के राधे जो घया बहांकी बन जो हमारी तुमारी तुमारी कुण्जन की लीला भी है राधे में गया हुए आज आप परत्मा प्रस्नू जो बगति यहां में हो और इसको एक आच्वन करेगा उसे चो तुमारी में जो अपनी मनो कामना भुजाओ तो इसकी में मनो कामना पुरी करोगा जो गते एक राधे निवाश करगा और खुगा विष्चनान करेगा महां किर दरस्ट करेगा तो बोलुकी करेगा यहां बैठ के कुई चीज खाग एगा तो एन दूलुकी क्राफिया तो जो गवुदान दरेगा उसकी तेहतर पेड़ी का उतिहार हो कि इतने स्विम के राजे जी मेरी तो आपने मोची विड़ाता है यह तरह होने पंगा भक्तों के त्री मिलों हो जाएगी कि चौपीसा बंदा रहेंगे हमारी तुमारे पेटे बादासरी में राजे कोपनियम यह पेड़ों दुख तो बंदा बनाए यहां कि देला किता है यहां को प्रकाशन देला हुआ जब अपके कही बार पूरे प्रिजम घुम जाएगो तो वसकी उपार परूंगा कि तू बांड़ बन में हर वक्तों बांड़ बन में ने आता है तो जिसकी वह विशेश करपा हो पुजारी बाबा से कथा श्रुमन करने के बाद में हम दर्शन करते हैं तो बांड़ प्यारी के दर्शन करिए यह एक मात्र मंदिर है जहां पर भगवान शी कृष्ण श्रीमती राधारानी की मांग भर रहे हैं विवा होता है तो यह सिंदूर्दान जो एक रस्म है वो हो तो आपको वहां जो विवा मंदप भी दिखाए देगा साथ में जो विवा के साथ हत लोई वाला जो एक रसम होती है तो यहां ब्रह्मा जी बस वही रसम की लीला चल रही है और उसके बाद जो भगवान है वो अपने ग्वाल वालों के साथ में भोजन कर रहे हैं गाहें चरने जाती है उस टेम और यह पुराना उस टेम का दर्शन है जब शादी हुई थी तो उसका एक फोटो है और आगे मल युद्ध वाली जो लीला है वो और यह दुर्वासा मुनी के लिए अस्ट सखियां भूजन लेके जाती है यमना पली पार और यहां बरतन भी आपको ज़स्ट इस्थित है दिवे कूप जिसके बारे में पुजारी बाबा हमें बता रहे थे तो उसके भी दर्शन करेंगे और यह प्रलंबा सुर्का बद करते हुए जैसे मंदिर में एंटर होते हैं इसके ज़स्ट सामने ही वो कुगा इस्थित है इस कुए में आपको पता ह सुमबवती अमावस्या जब आती है छीट सागर का आगमन होता है जल दूद में बदल जाता है जिन माताओं को संतान नहीं होती है वो यहां पर संतान की कामना के लिए आती है तो हम लोग ने भी यहां आचमन किया और देखिए यह अंदर से ऐसा है और जस्ट सामने यहां पर मनत मांगी जाती है और जो लोग केवल चीटे लगाते हैं इस जल से उनके पापनस्ट हो जाते हैं परिक्रमा से सारे तीर्थों का पुर्णे प्राप्त होता है और आचमन मात्र से पुनर जनम नहीं होता है और इस कुए के दर्शन से भगवान के 24 अप्तारों के करते हैं तो इसलिए सीनियर का होना बहुत जरूरी है साथ में और आचमन करने के बाद यहां हमने भगवान श्री कृष्ण के विवा का जो मुकुट है उसके दर्शन करें और आपको यह जो गोबर का वो दिख रहे है न स्वास्तिक तो जो माता के संतान नहीं होती है वो संतान प्राप्ति के लिए स्वामवती अमावस्या को आएं और इसनान करें और स्वास्तिक बनाएं गाय के गोबर से आपकी मनोकामना श्रीमती राधनाने पूरी करेंगे और आगे हम प्रलंबा सुर्फ बदलिला पुजारी बाबा से श्रवन करते हैं महांडीर बन में बलराम जी ने प्रलंबा सुर का उद्धार किया है प्रलंबा सुर कुमारा है उसका उद्धार करने के लिए एक बार भगवान कृष्ण बलराम धोनों आख मिचोनी खेल खेल रहे थे उसी समय प्रलंब आया है और प्रलंब ने आग्रे किया है तो भगव सर्थ यह है कि यहां जिसकिसी की खेल में पार्टी हार जाएगी बाजू हार जाएगा उसे यहां से पित्वी पे ले जाना है और पित्वी पे यहां से छोड़ना है बीच में हार जाता है तो उसमें स्वाब मुक्का प्रहार करेंगे और मुक्का दे करके फिर भी उसे यहां अगर इस सर्थ को मंजूर हो तो खेलने लगे तो उन्होंने का ठीक है मैं मंजूर करता हूं तो बलाम जी की पार्टी में वह गर के कृष्ण की पार्टी में वह जो प्रलम बथा वो रहा और खेलते खेलते दोनों की पार्टी में बलाम जी की पार्टी जीत गई कृष्ण की पार्टी हार गई हारी हुई पार्टी जीती हुई पार्टी को पितनी पहलाद करके पीट पहलाद करके जो है ले जाती है बंसीवर तक ले जाती है बंसीवर से फिर पापे सोने लगे लेकिन जो प्रलंब था वो दाउजी को ले करके आगे बढ़ने लगा और बढ़ते का यहां पर स्वरूप जो काला हो गया है नेत लाल हो गया है दाउजी ने मुक्का प्रहार किया है मुक्के के प्रहार से उसकी प्राण निकल गए प्राण निकल करके यहां पर और के doctorite only हो गई, तुम दोसी हो उन्हें का दूस नहीं है भाही युक्त जोन तो गवाला किने लगें नहीं आप यह दोसी हैं हमारी गाय बचलों अड़क्त हरको हम कर लेसे सात्त में भोजण नहीं करेंगे क्योंकि यहां रोजयना का नियम था सुभह लाते थे और दो पेर को अपना गोल बना करके सभी भोजन किया करते थे और गाय एक बचड़े सभी साथ में चड़ते थे तो जब भगवान ने कहा वह इसका दोस कैसे दूर किया जाए तो सभी तीर्थों के लिए जाये जाये सभी गवालवालों ने कहा है तो गवालवालों जो कहने पर भगवान कहने ले वह है मैं यहीं पर बुला लेता हूँ सभ अपना सरी रूप ले करके आएंगे और सभी अपने साथ में जल लाएंगे तो उन्होंने का ठीक है हम देख सकें तो भगवान ने यहाँ पर हल से जो गड़ा खोदा है चुई है इसमें अंदर इसमें जो भगवान बैठे हैं तो इसमें से जो दूर्धन की धार निकली है जबी से आज भी सौम्बती मावश्या को दूर्धन की धार निकलती है यह वही बट व्रक्ष है इसी मंडप में विभा संपन हुआ था तो आप मंडप के दर्शन करिए यह हवन कुंट है और आज भी बना हुआ है मंडप आप आएंगे तो आपको यहाँ बहुत अच्छा लगेगा और कहते हैं यहाँ वही आते हैं जो भगवान शी क्रिष्ण और श्रीमती राधारानी के विभा में किसी ना किसी रूप में वहाँ मौजूद थे तो पोलते हैं कि यदि आप दस बार ब्रिंदावन आ जाओगे तब जाके आपकी उपर इक्रपा होगी भांडिर्वन आने के लिए और सामने आपको हम दर्शन कराते हैं भगवान शी शेतने महाप्रबो के चर्णो का तो आप दर्शन करिए हमने परिक्रमा भी की यहां जब आप आओगे तो आपको बहुत ही शान्ती का नभव होगा और वही जो पुराना व्रिंदावन वाला फील आपको यहां मिलेगा और कितना सुन्दर है मैं आपको पूरा एक बर गुमा के दर्शन कराती हूँ देखी यह कुछ इस तरीके से है और यहां पर मैंने एक कॉशन प्रबुजी से पूछा था कि प्रबुजी क्या यह हमारी शुटकी मातर जी गौरांगी भगवान की जो विभा उसमें समलित थी और इन पर इतनी जल्दी क्रपा कैसे हो गई तो प्रबुजी ने कहा कि इनकी भक्ती बहुती उचे लेवल पर शुटी होगी इसलिए इनका जो खाता है ना वो इतने बच्पन से स्टार्ट हो गया है और हम जो यहां जितना भी धन दौलत कमा रहे हैं वो सब यहीं रह जाना है हमारे साथ बस यही बैंक बैलेंस जाएगा हरी नाम का तो हम लोग फिर उसके बाद में दर्शन की आराम से चैंटिंग की और फिर जाते हैं मधुकरी के लिए तो यहां पर जिब हम जाही रहे थे तो पुजारी जो हैं उन्नोंने गौरांगी मातन जी को भगवान की जो माला है वो दी तो मतलब हम कहरती कि देखिए कितनी कुरपा है छोटे से बगत पर कितने खुश हो रहे हैं भगवान और साथ में हम लोगों ने फोटो क्योंकि याद रहे कि हम लोग सभी साथ गए थे डिवोटी ऐसे विस्टेशन के बिना पॉसीबल नहीं है और यहाँ पर हम लोगों ने मधुकरी की तो मातलब जी ने छाच, रोटी, अचार और साथ में ये मातलब जी इतनी अच्छी है उन्होंने का जब भी आओ मेरा घर बगल में है मैं यहाँ ना मिलू तो मुझसे मिलके जाना और फिर उन्होंने अपने नंबर भी दिया कि कभी डिवोटी बहुत सारे आएं तो मुझे पहले ही बता देना मैं मधुकरी का विवस्था करके रखूंगी और आप भर पेट भी पास सकते हो तो हमने बोला कि माता जी हम आपको परेशान नहीं करना चाते बस आप हम मैं भर पेट खिलाऊंगी तो मैंने उनको देखें एकदम से कि भाई फर्स्ट बार में मिली हूं और इतना प्यार तो सब लोगों ने यहां पर च्छाच ली और रोटी थी सबजी थी तो सभी लोगों ने मधुकरी की और सब बहुत खुश थे कि कभी कुसी के पास जाते ह कोई नहीं पूसता है आज का टाइम ऐसा हो किया है कि कोई ध्यान नहीं नहीं रखता है ठीके आए हैं फॉर्मल्टी है थोड़ा सा चायवाय करा हो और भगा दो लेकिन ब्रजवासियों का प्यार तो आपको तब ही मिलेगा जब आप ब्रज में जाएंगे और जैसी हम लो पी चॉकलेट्स या फिर कुछ फ्रूट्स उनको आप खिला सकते हैं तो यहां पर सभी ने मिलके महामंत्र बोला और मुझे बहुत अच्छा लग रहा था सबसे नाम पूछे और कहा अगली बार आओंगी तो आपके लिए अपने हातों से ज़रूर कुछ बना के लाओंग कभी नहीं सोचा था मैंने तो यह भर के इतना प्रशाद और साथ में भांडिर वन के पास वाले वन जो जगह है वहां से मुझे वो करॉंदा दिया उन्होंने तोड़के वो ना माताजी आप अचार डालना जगनाची के लिए तो फिर वो भी उसका मैने अचार डाल दिया है क्योंकि यह वीडियो थोड़ा सा एक है और यहां पर मैं पूजा माताजी से बात करते हुए तो बहुत ही अच्छी फीलिंग रही और यह दर्शन करवा ब्रच का मतलब इतना खुशी हो रहा था और साथ में मुझे वहां से गिफ्ट भी मिली थी मुझे वहां से माताज ब्रच वासी ही कर सकते हैं कोई नहीं कर सकता है तो यहां बहुत अच्छा लग रहा था ठंडी हवा चल रही थी तो बस बहार आगे खड़ी हुई और सभी से बहुत सारी बाते की और प्रशादन के बाद थोड़ा सा आराम करके हम लोग फिर वहां से निकलने का था तो ब् तब हम आपको सारी जो आसपास के बन हैं उनके दर्शन कराएंगे तो कुछ इस तरीके से हमारा ब्रज में एक दिन और ब्रजवासीयों का पूरा प्यार समेट के दिल तो यहां कर रहा था कि बस रुख जाएं लेकिन जितने देर शीमती रादारानी की पर्मिशन होती हम उतना देरी रुख सकते हैं और हम चल देते हैं भरतपुर की ओर तो डिवोटियों के एसोशेशन में कुछ इस भर तरहा जो मेरा दिन निकला जाते टाइम वापस यमना माई के पुल को देखके इतना अच्छा लगा लगा कि शीधा मृद्दा बन जाएं लेकिन वो पॉस दर्शन किये मिलती हैं नेक्स्ट लिला इस्तिली के इस दर्शन के साथ मैं तब तक के लिए हरे कृष्णा जय जगनात